अगर आप बिहार के प्रधान शिक्षक के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको जानना यह जरूरी हो जाता है कि ओबीसी में creamy layer और non creamy layer क्या होता है, आपको किस टाइप के सर्टिफिकेट बनाने होंगे जाति प्रमाण पत्र का। अगर आप महिलाएं हैं तो आपके लिए यह जरूरी हो जाता है कि आप जाति प्रमाण पत्र मैके के बनाएंगी, यानी कि पिता के यहाँ के या अपने हस्बैंड के यहाँ के। यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन मैं खोल के रखा हूँ, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन मैं खोल के रखा हूँ प्रधान शिक्षक का, इसको स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पर दिखाता हूँ कि यहाँ पर क्या मांग रहा है, क्योंकि आप कहीं फंस ना जाएं इसी में। यहाँ पर आप देख सकते हैं आरक्षण की जब बात आती है तो लिखा हुआ है ऑनलाइन आवेदन पत्र में इंगित कॉलम में आरक्षण का दावा नहीं करने पर आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। दूसरा कॉलम है जाति के आधार पर आरक्षण का लाभ उन्हीं उम्मीदवारों को मिलेगा जिनका अस्थायी निवास बिहार राज्य में है, अर्थात जो बिहार के मूल निवासी हैं। आवेदन में दिया गया अस्थायी पता ही आरक्षण प्रयोजन के लिए अस्थायी निवास अनुमान होगा। लेकिन तीसरा कलम में यहाँ पर दे दिया गया है कि अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों को निम्नलिखित प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य होगा, जैसे कि जाति प्रमाण पत्र, अस्थायी निवास, मूल निवास प्रमाण पत्र। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया हुआ है पिछड़ी जाति एवं अत्यंत पिछड़ी जाति के उम्मीदवारों को creamy layer रहित प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य होगा। अब creamy layer क्या होता है ये जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर देखिए यह भी दिया हुआ है कि आरक्षण का दावा करने वाली अविवाहित महिलाओं का जाति creamy layer रहित प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम एवं पता से निर्गत होना चाहिए, न कि उनके पति के नाम से। उपयुक्त आरक्षण संबंधी सभी प्रमाण पत्र आयोग कार्यालय शिक्षा विभाग में सत्यापन के समय मूल रूप से प्रस्तुत नहीं करने पर आरक्षण का लाभ दे नहीं होगा। तो अगर आप महिलाएं हैं तो आपका जो जाति प्रमाण पत्र है वो पिता के नाम से ही होना चाहिए, यानी कि मैके से। यह उन लोगों के लिए कहा जा रहा है जो creamy layer रहित प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं। अब creamy layer और non creamy layer क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर देखिए आरक्षण की कोटि दिया हुआ है, अति पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, ये दोनों वर्ग हैं ईबीसी और बीसी, यह ओबीसी के अंतर्गत आते हैं। अगर आप ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो आपको तय करना होगा कि हमें कौन सी कोड डालने होंगे, जैसे जीरो फोर या जीरो फाइव। कुछ लोग क्या करते हैं कि बीसी के अंतर्गत आते हैं और ईबीसी डाल देते हैं, कुछ लोग ईबीसी के अंतर्गत आते हैं और बीसी डाल देते हैं। ईबीसी और बीसी कोड ओबीसी के अंतर्गत आते हैं, लेकिन आप किस श्रेणी में आते हैं जानने के लिए चलते हैं सरकारी वेबसाइट आरटीपीएस पर। यहाँ पर देखिए जहाँ जाति निवास बनता है इस वेबसाइट पर आ गया हूँ, इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से वर्ग सेलेक्ट करने होंगे। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची वन, पिछड़ा वर्ग अनुसूची टू, तो यहाँ पर देखिए आपको बारी बारी से सेलेक्ट करके देखने होंगे। अगर अत्यंत पिछड़ा वर्ग आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप जाति भी सेलेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जाति आपका है या नहीं आपको देखने होंगे। अगर इसमें आपका जाति नहीं है तो इसको पिछड़ा वर्ग सेलेक्ट करें, अनुसूची टू यहाँ पर आप सेलेक्ट करें। और इसमें देखिए देखिए जादू मैं खोज रहा था, जादू दिया हुआ है, जादू है, बनिया है, प्रथा है, सोनार है, तो यहाँ पर मैं जादू सेलेक्ट कर लिया। और यहाँ से उपजाति सेलेक्ट करना चाहते हैं तो जो भी हैं आप आसानी से सेलेक्ट कर सकते हैं, अहिर, ग्वाला, गोरा, एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर देखिए जादव कास्ट अनुसूची टू में दिया हुआ है। अगर आप वेबसाइट से नहीं देखना चाहते हैं तो आपके पास जाति प्रमाण पत्र होगा तो उसमें आप देख सकते हैं, उसमें साफ साफ दिया होगा। यहाँ पर देखिए हमें पता चल गया है कि जादव जो होते हैं पिछड़ा वर्ग में होते हैं अनुसूची टू में। अब चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर। यहाँ पर देखिए पिछड़ा वर्ग दिया हुआ है, पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी में जादव आते हैं, तो बीसी के लिए हम कोड भरेंगे जीरो फाइव। अगला सवाल है non creamy layer का सर्टिफिकेट बनाएं या creamy layer का। यहाँ पर देखिए creamy layer और non creamy layer समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। creamy layer का मतलब है कि अगर आपकी वार्षिक आमदनी है आठ लाख से अधिक है, जैसे कि सीईओ हैं, बीडीओ हैं, जिसका सैलरी ज़्यादा है, आठ लाख से अधिक है, तो creamy layer के श्रेणी में आप आते हैं। वहीं आपका आमदनी आठ लाख से कम है, यानी कि छोटा मोटा आप नौकरी करते हैं, छोटा मोटा आप जॉब करते हैं, जैसे कि टीचर का हुआ जिसका सैलरी पंद्रह हज़ार है, बीस हज़ार है, तीस हज़ार है, तो आप आठ लाख से श्रेणी के अंदर में आते हैं, जैसे कि कम में आते हैं, आठ लाख से कम आपका आमदनी है वार्षिक, तो आप non creamy layer के अंदर में आते हैं। अगर आप non creamy layer के अंदर में आते हैं तो आपको सत्ताईस प्रतिशत छूट मिलेगा। वहीं creamy layer के अंदर में आने वाले को कुछ छूट नहीं मिलेगा। जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए साफ साफ कह दिया गया है कि आरक्षण कोटि के उम्मीदवार अपनी जाति के अनुरूप पूर्ण रूप से संतुष्ट होने के पश्चात ही आरक्षित कोटि का अंकन ऑनलाइन आवेदन से संबंधित कलम में करेंगे एवं ऑनलाइन आवेदन भरते समय उनके पास आरक्षण कोटि के अनुरूप सक्षम प्राधिकार से निर्गत प्रमाण पत्र उपलब्ध अनिवार्य होगा, अन्यथा आरक्षण का दावा मान्य नहीं होगा। तो ये देखते हुए आपको ध्यान में रखकर जाति प्रमाण पत्र भी बना लेने होंगे, जो कि आपको सत्यापन के लिए देने होंगे। वीडियो में यह तो समझ गए होंगे कि creamy layer और non creamy layer क्या होते हैं। इसके साथ साथ यह भी समझ गए होंगे कि पिछड़ा जाति और अति पिछड़ा जाति यानी कि ईबीसी और बीसी क्या होते हैं। यह आपके जाति प्रमाण पत्र में मिल जाएगा। अति पिछड़ा वर्ग या पिछड़ा वर्ग, creamy layer, non creamy layer से संबंधित किसी भी प्रकार का सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं, जिसका उत्तर मैं देने के लिए हमेशा कोशिश करूंगा। धन्यवाद।